पहले अपने कबूतरों को देख लेते हैं और सबसे लास्ट वाले पेयर को देखते हैं कि इसने अभी अपने अंडों से बच्चे निकाले हैं या नहीं निकाले, क्योंकि सत्रह अठारह दिन तो हो गए हैं और इंशाल्लाह तीन से चार दिन में ना इसमें से बच्चे निकल आएंगे। अपने गिफ्ट वाले कबूतर को भी ऊपर ले आया हूँ और अपने budgies को भी ऊपर ले आया हूँ। दोस्तों देखें कि हमारी मुर्गी ने ना अभी अंडा नहीं दिया, अभी अंडा देने के लिए बैठी हुई है, तो अभी कुछ देर में इन्हें खोलेंगे जब ये अंडा दे देगी। दोस्तों आज सबसे पहले ना अपने कबूतरों को खोल लेता हूँ मैं। बाकी सब चले गए हैं, ये वाली फीमेल ऊपर ही है, शायद इसका उतरने का दिल नहीं कर रहा आज cage से। आ जाओ बाहर, शाबाश, चलो खुद ही आ जाएगी, इसे छोड़ देते हैं इधर ही। देखिए मैंने दरवाज़ा खोल दिया और इसे रास्ता नहीं मिल रहा, अब शायद मिल गया। ये देखिए दोस्तों उधर मैंने ना अपने पिजन्स को बाजरा डाल दिया है, वो बड़े मज़े से खा रहे हैं। और हमारे budgies भी यहाँ पे नीचे आ गए हैं। पानी तो मैंने इन्हें रख दिया था, जो रोटी है वो ताज़ा नहीं रखी हुई, रोटी इन्हें ताज़ा रखते हैं। और हमारे इस cage की ना हालत बड़ी ख़राब हो रही है, तो मैं सोच रहा हूँ कि आज इस cage को ना साफ़ कर लेता हूँ। देखिए किस तरह से आपको काफ़ी गंदा गंदा नज़र आ रहा होगा। तो आज मेरा इरादा है कि इस वाले cage को ना clean करने का, ताकि हमारे budgies भी काफ़ी सुकून से रहें अपने साफ़ cage में। अभी तो बहुत ज़्यादा मैला हो रहा है, इनके बीमार होने का भी ख़तरा होता है इस कचरे की वजह से। तो आज फाइनली इनके cage को साफ़ कर दूंगा। तो यार मैंने दाना भी डाल दिया और कबूतरों को पानी भी रखने लगा हूँ, लेकिन ये वाली फ़ीमेल बाहर नहीं आ रही, पता नहीं इसके साथ क्या मसला है। तो इसे हाथ से पकड़ के निकालना पड़ेगा। तो भाई ये खुद ही निकल आई है बाहर, हाथ लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। पिजन्स के ऊपर ना कितनी तेज़ धूप पड़ रही है। आज मैं ऐसा करूंगा कि इन्हें ना पानी रख दूंगा, पानी में ये नहाएंगे और तेज़ धूप भी सेकेंगे। पानी में नहा के ना काफ़ी खुश हो जाते हैं और साफ़ भी हो जाते हैं। तो ये हमारे budgies का और मुर्गियों का खाना, कबूतरों का भी यहाँ पे था, वो मैंने कबूतरों को डाल दिया। तो अपने budgies को यहाँ पे दाना डालते हैं, क्योंकि ये कल वाला ही दाना खा रहे थे, इसमें से आके शायद इन्हें पसंद नहीं आया और वापस जाके बैठ गए हैं। तो अभी इन्हें ये वाला खाना इनका इसमें डालते हैं। ये देखें कि इनका बॉक्स काफ़ी फुल हो गया और सारा दिन के लिए इनके लिए ये काफ़ी रहेगा, क्योंकि चार ही budgies हैं, दो पेयर हैं। दोस्तों जो हमारे लास्ट दो बॉक्सेस में पेयर ने अंडे दिए हुए हैं, वो दोनों अंदर जाना चाह रहे थे, तो मैंने उन्हें बंद कर दिया। और हमारी जो मुर्गी है ना, उसने अंडा दे दिया है, तो अंडा उठाते हैं मुर्गी का, ताकि कहीं तोड़ ना दे। ये देखिए उनके पाँव भी आ रहे हैं अंडे के ऊपर, उन्हें खोल देते हैं और अंडा उठाते हैं। आ जाओ भाई बाहर।
ये देखें, ये है जी हमारी मुर्गी का आठवां अंडा। नौ हो गए हैं इस वक्त तक, लेकिन जो एक था वो टूट गया है। और ये देखें कि काफ़ी छोटा और प्यारा अंडा है, गोल, यार काफ़ी खूबसूरत है। तो दोस्तों थोड़े से ही दिनों में हमारी ये वाली मुर्गी कुड़क होने वाली है, ब्लैक। खरगोशों का घास तो ले आया हूँ, लेकिन उन्हें अभी तक खोला नहीं था मैंने, तो घास मैं यहाँ पे डालता हूँ और उन्हें खोलता हूँ। मुर्गियाँ सबसे पहले आ गई हैं, घास खरगोशों का होता है और ये इसकी तबाही फेर देती हैं। आ जाओ जी बाहर, जल्दी से जल्दी से आ जाओ। वो देखो तुम्हारा घास भी पड़ा हुआ है उधर, आ जाओ। खरगोशों ने अपना घास खा लिया है और ये budgies को तंग करने आ गए हैं। अब यहाँ पे देखें कि इनके cage में जाने की कोशिश कर रहे हैं। इनका जो दाना पड़ा हुआ है ना, रोटी, रोटी भी शौक से खाते हैं ना खरगोश, तो वो उठाने की कोशिश कर रहे हैं। यार ये रोटी ना मुर्गियों को डाली थी, मुर्गियों ने तो नहीं खाई, लेकिन हमारे खरगोश उधर जो budgies को तंग कर रहे थे ना, तो ये रोटी उनके सामने डाल के देखते हैं, शायद ये सारी खा जाएं। ये देखें, ये अभी भी इनके cage के इर्द गिर्द घूम रहा है और उनकी कटोरी में से रोटी खाने की कोशिश कर रहा था, तो इसके सामने ये डाल देते हैं ताकि ये खा ले सुकून से। माशाल्लाह देखें कितने प्यारे लग रहे हैं खाते हुए। हमारे चिंटू मिंटू भी आ गए हैं भाई, हालांकि इनके लिए ही रोटी डाली थी, इन्होंने तो खाई नहीं है, लेकिन आप देखें कि खरगोश को आके तंग कर रहे हैं ये। तो दोस्तों अब मैं ऐसा करता हूँ कि अपने budgies के cage को ना साफ़ कर लेता हूँ। जो नीचे शीट बिछी हुई है ना, उसे अच्छी तरह से धोना है आज, तो इसे धो लेता हूँ अब। दोस्तों बड़े एहतियात से इसे खोलना पड़ेगा और मुझे डर भी लग रहा है कि कहीं कोई उड़ ना जाए। खैर साफ़ तो करना है ना, अब चलो निकालते हैं अब। दोस्तों budgies के cage के नीचे जो शीट बिछी हुई थी ना, वो मैंने यहाँ पे रख दी है और पानी चला दिया है ताकि इसके ऊपर से जो कचरा है ना वो सारा साफ़ हो जाए। और उसके बाद मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ कि जो मैंने budgies के cage के अंदर से उनके बॉक्सेस निकाले थे, पानी का बॉक्स और रोटी का बॉक्स, ये देखें कि हमारे रैबिट्स भी खा गए हैं उसे और मुर्गियाँ भी खा गई हैं यार। खैर इन्हें मैंने आपको बताया था कि खरगोशों को रोटी बहुत अच्छी लगती है, तो मैंने भी नहीं रोका, खाने दिया। ये देखें सारी ख़त्म कर दी और चिंटू मिंटू भी हमारे ये रोटी खा रहे हैं। अब budgies के cage की एक और बात बता दूं कि शीट तो मैंने निकाल दी है, लेकिन साइडों पे और भी कचरा पड़ा हुआ है, इसे बुरश से या किसी और चीज़ से साफ़ करना पड़ेगा, लेकिन उसमें ना बहुत ज़्यादा ख़तरा है कि हमारे जो budgies हैं इस दरवाज़े से बाहर ना निकलें, तो ये काफ़ी ख़तरे वाला काम है। कोशिश करता हूँ कि देखता हूँ होती है या नहीं होती।
Budgies Kae cage को मैंने साफ़ कर दिया है, इनका जो नीचे वाला हिस्सा था वो भी साफ़ कर दिया और शीटों को तो मैंने धो दिया है। और इनके केज में एक तो मटकी पड़ी हुई है, दूसरा पड़ा हुआ था ये वाला घर। अब इस घर को ना मैं इसके अंदर नहीं रखने वाला, मैं इस घर को ना उस दीवार पे रखने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पे ना सुबह के टाइम काफ़ी चिड़िया आके बैठती हैं, तो शायद कोई चिड़िया इसमें घोंसला बना ले तो हमारे सेटअप पे शायद इजाफा हो जाए। तो अब ना इसे मैं सामने वाली दीवार पे रख देता हूँ। ये देखिए कितना प्यारा घर था। यहाँ से मैंने ना इसे थोड़ा सा तोड़ दिया था, क्योंकि मैंने सुना था कि budgies को ना थोड़ी सी रोशनी वाला घर चाहिए होता है। यहाँ पे ये बिल्कुल सेट पड़ा हुआ है, अगर कोई चिड़िया वगैरह घोंसला बनाती है तो ये हिलेगा नहीं यहाँ से। तो देखते हैं कि इसमें कोई चिड़िया वगैरह आती है या कोई और परिंदा छोटा इसमें घोंसला बनाता है या नहीं बनाता। कबूतरों को भी बंद कर दिया है, यहाँ पे मेरी मुर्गियाँ भी बंद हो गई हैं और खरगोशों को भी मैंने बंद कर दिया था। तोतों को भी मैंने उनके केज को साफ़ कर दिया है। तो I hope कि आज की वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।